तो शारी जुग्गी बाले मर जाएंगे एक दिन प्रहले भी आगी लग चुकी दो बार इसमें अमारे पत्वरसानी में हैं यह जुग्गी बालों को मर वाना चाहता है जान बूच के लिए नेता को जरूवित पड़ती है तो पबलिक की तो हाथ जोड के आता है अज हम हाथ जोड़ों तो कोई नहीं तो साम्दक्रानी हो रहा हमारे जोड़ों बच्चे के रोट पर देंगे और यह फैक्री बंद होना चाहिए जैसा की देखा जा रहे इस फैक्री के अंदर मैं सुरक्षा के सारे इंतियाम जो ताग पर रग दिये गए हैं पैसे मिलता यतना है पहले भी इसने ऐसे यार लगवाई थी दोजार तैजिस के फाइनिशल क्लोजिंग येर मार्च में दिल्ली के कई इलाकों में आग जैनी की घटनाएं हुई जिसमें कई जाने और करोड़ों के माल का भारी नुकसान भी हुआ है जिसमें वजीरपुर में आग 31 मार्च को लगी और दूसरी घटना 16 मार्च की है जो एक कारखाने में आग लगी तंबल विभाग के मुताबिक इमारत में अगनी शामन की कोई भी विववस्ता नहीं थी शुर्याती जाज में पाया गया कि इमारत कद आग के माप दंडों के अनुकूल भी नहीं थी कारखाने में अगनी शमन उपकरण नहीं थे नहीं इमारत में आग बुझाने की कोई भी विवस्ता थी इमारत में केवल एक निकास था और ये चारों तरफ से ढखा हुआ था जिसके कारण फायर कर्मियों को आग बुझाने में काफी कठनाईया हुई नमिशकार आप देख रहे हैं जमीनी हकीकत हैडलाइंस लाइव न्यूस पर और मैं हूँ आपके साथ मोहमद रफी एक यानवे बो इंटरनेशनल वजीपूर फैक्टरी एरिया में लगी आग लगबक 30 घंटे से ज्यादा समय पर काबू में आई वह बात अलग है कि 4 घंटे की महनत पर द पर सराते हुए शेर की है और लिखा है कि 31 मार्च 2023 को समय सुबह 8 बजे थाना अशोग्यार को आग लगने की खबर मिली जिस पर पुलिस विभाग तुरंत मौके पर पहुंचा और 15 आग बुझाने वाली गाडियां बुलाई गई और इस फैक्टरी में कोस्मेटिक दाबू पाल या गया है कि तसली देने के बावजूद भी आग पुरा दिन सुलकती रही और रात होते होते आग फिर भड़क गई जिसके डर से नजदीक की जुग्यों में रहने वाले आम लोगों ने अपनी अपनी जुग्यां खाली कर बच्चों और बुड़ों को लेक पर सड़कों पर आगए और पूरी रात और पूरी रात जाग कर सड़कों पर काटी जिसके कारण रात भर सो नहीं पाए और दो दिनों से अपने अपने कामों पर भी नहीं गए कर दिन भर पड़े रहे बच्चों को लेके और आप दिन कब कल दिन भर पड़े रहे रोट पर लेके और यह फैक्री बंद होना चाहिए अब यहां पर यह नहीं तो सारी जुग्य वाले मर जाएंगे एक दिन रात को सो रहे और पता नहीं यह कब आग लग जाए फिर क्या होगा लग लग चुकी दो बार इसमें लेकिन इसने मालिक ने बंद निकरी यह जुग्टी बालों को मरवाना चाहता है जान बूच के गरीबाद में कहां जाएगा यह तो पैसे बाला इसको मिल जागा इतना हमारे को क्या मिलेगा है हम 30-40-50 साल से रह रहे यहां पर यह कह करता है पुरानी थी और यह की मंजल थी अब चार-पांच मंजल बना ली इसने चार पंजल बना लिए और खाए बच्चों को लेकर रोट पह रहे रात को दिन को नेंद भर सो पार रहे डर के मारे यह तो बड़ा आदमी अपने घर में सो रहे है पातान के और हम लोग लुड़ा सब बूरा लगे यह कर दो यहां प्लक्त सो फ्र लगाए इसमें बिल्कुल यह काम नहीं होना चाहिए बिल्कुल यह काम नगए बिल्कुल के खटर वाला के अदमी रात को लग गई मालो अग्सी को ख़वन नहीं नीन में आदमी सोरा है तो मरेगा के नहीं यह किनारे से लगी है इसमें यह बाली फ्रक्ति नहीं होती तो लगती जरूर सारा जुगिश हो जाना है कल सुबरे साथ वजे की जो आग लगी हुए इस फैक्टी के अंदर में तो बहुत ही बैंकर रूप में आग लगी थी और जिस आप से आग लगी थी तो कोई भी हाथसा ब इस वजे से आग लगी है पर यह कि जिस तरह से आग लगी थी बहुत वहंकर रूप था और आज तक यह जो नहीं चल लए अभी तक कवर नहीं हो पाई है कल से पुलिस कर्मी और दमकल कर्मी सारे जो है लगी हुए थे बड़ी मसक्कत करनी पड़ी है जैसा कि देखा जा र इंतियाम जो तागवर रख दिये गए हैं यहालत यह है कि जितने भी दमकल कर्मी आयते सारे परेसान हुए हैं कम से कम मेरे कैसा सो से ज़्यादा गाड़ी आ चुकी आग बजाने के लिए अगर इसमें कोई भी सुरक्षा के इंतियाम होते तो साइद इस तरह का है कि पानी जो लोग रहते हैं वो लोग रादबर सो रादबर कोई नहीं सो पाया एक बज़े किसी ना बोला कि जुगियां खाली तो सारे बाहर जुगियों से बाहर आ गए आग इतनी पेस्ती कि कहीं पर भी आ सकती थी सबसे बड़ी भूल इनकी यह है कि उनको पास कोई फाइर पानी मार सके भी सके कहां लगी हुए नहीं बढ़िंग ते नहीं बने है ना जी नहीं बने उसके बाहव दुत मी बिल्डिंग जवा नक्सा डिजाइन है कोई लुट सकाटनी तो राट रहते परेशार रहा बागे ने इंदिनिनिया यह तैंग अगली में डाइरा यह मताय अभी तक आदमी जितने जुगी के हुदा तो सो पाए हैं हर वकत जो इसा रोड पर देखना कि इतनी आग लगते हो दूसरी जुगी भी जल जाती पूरी के पूरी पूरी आदमी परेसान थे अभी तक भी देखो आप लोग बहुत ज्यादा परेसान है आदमी अभी खाली कर दिया आप लोग जो काम परेसान होंगे तो कोई नहीं गया आपकी गली में जितने भी लोग है सब घर में सब घर हुगे अजारों आदमी नहीं गया जारों आदमी की बात करें तो दो दिन से काम परेसान हो रहे हैं बहुत ज्यादा तो में बहुत डर लगता था सब राद बाहर रहे हैं अभी तक इम्मलब की राच से सोई नहीं नहीं सोई हैं तो अभी यह जो गटना हुए क्या लगता था कि इस आख से जुग्यों में आप फिल जाती इतनी भैंकर लाग लगी तो पहल जाती जुग्ग पूरी राध जागे हम लोग जाएंगे तो पतली गली यह कहां निकल के जाएंगे आग लग जाएगी सब के घर में सिलिंडर है आपने सुना कि इस्थानी निवासियों नहीं फेक्टरी को लेकर क्या बोला जो हमने भी इस फेक्टरी की जमीनी हकीकत निकालने की कोशिश की तो हमें भी मालूम चला कि इस फेक्टरी पर बो इंटरनेशनल कंपनी के डारेक्टर आईश गुपता और सुनीता गुपता ने कोई भी फायर की अनोसी नहीं ले रखी है और फायर सुरक्षा का भी कोई इंदजाम नहीं कर रखा था लोगों के अनुसार इस फेक्टरी का इतियास बताता है कि ये फेक्टरी तीन बार आग के हवाले हो चुकी है लेकिन पुखता तरीके से दो बार आग लगने की घटना सामने आई है जिसमें एक अभी जो 31 मार्च 2023 को हुई और दूसरी आग ज आउन में इस फेक्टरी ने सबसे जाधा कमाई की ची क्यों कि इस फेक्टरी में सेनिटाइजर का प्रोडॉक्षण बड़ी मात्रा में हुआ था क्योंकि बो के इंटरनेशनल कंपिनी का करने वाली बात यह है कि इस फैक्टरी पर चार प्राइवेट लिमिटेट कंपनियां रजिस्टर हैं जिसमें से एक है भोला वावा एक्जिप मेटल वावा इंटरनेट बो इंटरनेशनल और चोची है एक्सिलरेटर ब्रांड्स और चारो कंपनी एक्टिव हैं अगर मैं चा प्राइवर की बात करूं तो लगवर 50 करोड से भी जादा का है इस फैक्टरी की जमीनी हकीकत ऐसी है कि जब लोगडाउन से पहले इस फैक्टरी में आग लगी थी तब इस फैक्टरी की बनावट यह थी आग लगने के बाद फैक्टरी बनाई गई जो यह है और आग लग कर रहे हैं और आरोप लगा रहे हैं कि फैक्टरी में आग लगना बीमा कंपनी से पैसे एठने की कोशिश है मैं इस बात पर दावा नहीं करता हूं लेकिन अब यह जांच का विशेव बन चुका है अगली जमीनी हकीकत में मैं आपको इस फैक्टरी में चल रही सारी कंपन की जमीनी हकीकत आपको दिखाऊंगा अब मुझे दीजिए इजाजत शुक्रिया शब्बाखेर